Hello everyone, good morning, welcome back to the channel. तो ये जो वीडियो है ये लास्ट वीडियो के आगे का ही कंटिन्यू हो रहा है, सेम डे है ये। लास्ट वीडियो जिसमें मैंने पराठे की रेसिपी शेयर की थी, मशरूम पराठा और पनीर पराठा। तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है मशरूम पराठे की तो जाके उसे चेक कीजिएगा, बहुत ही अच्छी और बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। जस्ट इससे पहले मैंने उसको अपलोड किया है। मैंने उसमें आपसे पूरा मॉर्निंग रूटीन का जो breakfast and lunch routine, packing, husband का टिफ़िन वगैरह वो सब दिखाया था। उसके बाद से मैंने चाय वगैरह ले ली है और फिर मैं लग गई हूँ यहाँ पे क्लीनिंग में, क्योंकि आज मुझे बेडरूम की क्लीनिंग करनी थी। वैसे सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा डस्ट नहीं होती है, या मकड़ी के जाले या फ़ैन गंदे होना, ये सब सर्दियों में नहीं होता है। हल्का फुल्का डस्ट ही हर जगह होता है, लेकिन क्योंकि सर्दियों में कम होता है तो हम उतना फ्रीक्वेंट भी नहीं करते हैं डस्टिंग। तो इसीलिए आज मुझे अच्छी तरीके से डस्टिंग करनी है, क्योंकि जो रूम के कोने कोने हैं ना उनमें मुझे हल्के हल्के से जाले दिख रहे थे, तो उनको हटाना है। थोड़ी सी वॉल्स क्लीन करूँगी और जो मेरा स्टडी डेस्क है उसके ऊपर जो शेल्फ़ लगा हुआ है वो सारा मैं क्लीन करूँगी, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी डस्ट आ गई है। तो वही सारी चीज़ें मैं अभी करने जा रही हूँ। लेकिन पहले क्योंकि आज मुझे अपने हेयर वॉश करने हैं और सिद्धार्थ के हेयर वॉश करने हैं, तो मैं फटाफट ऑयलिंग करने जा रही हूँ। वैसे तो बहुत अच्छा रहता है कि आप रात में ऑयल लगा के सो और ओवरनाइट वो वर्क करे आपके बालों पे, स्कैल्प पे। लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर समय आपको रात में समय मिले या फिर आपको याद ही रहे। मैं तो भूल जाती हूँ कि मुझे अगले दिन हेयर वॉश करना है तो पहले लगाओ। तो इसीलिए आप एक दो घंटे पहले भी लगाएंगे तो भी अपना जो काम है वो तेल कर देता है। तो अभी मुझे नहाने में टाइम है, मतलब सारा काम वगैरह करके मैं नहाऊंगी तो डेढ़ घंटे का समय है उससे पहले मेरे पास। तो इसीलिए अभी मैं भी ऑयलिंग कर लूँगी और सिद्धार्थ के भी सर पे मैं ऑयल लगा दूँगी अच्छे से। धूप ना बहुत खिली खिली सी निकली है आज। और ऐसे क्या होता है, मैं सुबह उठते ही मशीन लगा देती हूँ, तो मैंने मशीन लगाई हस्बैंड के जाने के बाद आज लगाई है। तो अभी लगभग उसमें फोर्टी मिनट का था गैप कि फोर्टी मिनट उसमें लगेंगे अभी पूरे कपड़े डन होने में। तो इस बीच में मेरी जो रस्सियाँ हैं वो खाली हैं, जहाँ मैं कपड़े सुखाती हूँ वो सारा खाली है। तो मैंने सोचा कि ब्लैंकेट और जो पिलोज़ वगैरह हम यूज़ करते हैं वो सारी मैं धूप में डाल देती हूँ। फोर्टी मिनट उनमें अच्छे से कड़ाके से धूप लग जाएगी, तब तक मेरे कपड़े भी हो जाएंगे, तो मैं कपड़े वहाँ सुखा दूँगी। तो सर्दियों में कभी कभी ना जो भी ब्लैंकेट वगैरह या पिलो कुशन हम यूज़ करते हैं सोते वक्त, तो उनको ज़रूर ज़रूर आपको धूप लगा देना चाहिए पंद्रह दिन पे, बीस दिन पे, नहीं भी नहीं तो एक महीने पे लगा देना चाहिए। गर्मियों में तो धूप का कोई टेंशन नहीं रहता, कभी भी आप डाल दो कड़ाके की धूप आपके कपड़ों पे लग जाती है, लेकिन सर्दियों में धूप कम निकलती है तो मौका कभी नहीं खोना चाहिए। जब तेज़ धूप हो तो कपड़े भी अच्छे से सुखा लीजिए और साथ ही साथ ये सारे काम भी अच्छे से हो जाएँ तो अच्छा रहता है। बेडशीट मुझे चेंज करनी है इसलिए मैंने उसको हटाया नहीं है, और जो भी डस्ट गिरेगी उस पर गिरेगी, फिर मैं उसको हटा दूँगी, चेंज कर दूँगी। सारी चीज़ें मैंने खाली कर ली हैं इसीलिए कि ऊपर से डस्ट झाड़ूंगी तो फिर नीचे उन पर ना गिरे। जो मेरा लैपटॉप वगैरह होता है सब कुछ मैंने हटा दिया है। और ये जो स्टिक है ना माइक्रोफाइबर की, इसके ऊपर मतलब कपड़ा चढ़ा हुआ है, ये मैंने अमेज़ोन से लिया था और ये काफ़ी अच्छा है। मेनली जो वॉल्स होती हैं ना उनकी डस्ट हटाने के लिए बहुत अच्छा है। सारी डस्ट वगैरह इस पर बहुत अच्छे से चिपक जाती है और एकदम वॉल्स जो हैं क्लीन हो जाती हैं। इवन फ़ैन वगैरह क्लीन करने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। फ़ैन के ऊपर की साइड है जो वो अच्छे से क्लीन हो जाती है अगर आप इसको थोड़ा सा आ, क्योंकि ये मुड़ भी जाता है, आप इसको मोड़ करके भी क्लीनिंग कर सकते हो। तो जस्ट ऐसा ही करके जहाँ मुझे थोड़े बहुत जाले वगैरह दिख रहे थे सारा मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है दोनों साइड, पूरा रूम ही, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं था, थोड़ा मुझे वॉल्स बस क्लीन करना था जैसे मैंने बताया, और कहीं कहीं मुझे जाले से दिख रहे थे वो मैंने हटा दिए। और उसके बाद अब डस्टिंग के बाद गीले कपड़े का पोंछा करना <laughs> शुरू हुआ है। पोंछा ही बोल लीजिए, मतलब गीले कपड़े से मैंने सब कुछ पोंछना स्टार्ट किया है। तो आज तो मैं कॉलिन्स यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आ, हर दिन मैं नहीं करती हूँ कॉलिन्स यूज़, कभी कभार करती हूँ। अदरवाइज़ जो मेरा होममेड क्लीनर है उसका इस्तेमाल मैं सारी क्लीनिंग के लिए करती हूँ, अभी से नहीं सालों से। अभी वो ना ख़त्म हो गया था तो सुबह सुबह मेरा बनाने का उसको मन नहीं किया, तो मैंने कहा चलो कॉलिन्स का इस्तेमाल कर लेते हैं। और ये मेरा बेड का ये जो हेड बोर्ड है ना, इस पर भी आप आराम से कोलिन्स डाल करके और बढ़िया से इसको क्लीन कर सकते हैं, एकदम अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो जितनी भी चीज़ें हैं मैं इसी से क्लीन करने वाली हूँ।
सारी डस्टिंग अच्छे से हो गई है और गीले कपड़े की वाइप भी बहुत अच्छे से हो गई है, तो एकदम नीट एंड क्लीन सारी चीज़ें हो गई हैं। अभी मैं इनको रीअरेंज कर दूँगी। सिद्धार्थ की हेल्प मांगी है मैंने कि मुझे तुम फटाफट देते जाओ सामान, क्योंकि मैंने सारा सामान उठा के ड्राइंग रूम में रख दिया था, तो वहाँ से वो देते जा रहा है और मैं अरेंज करती जा रही हूँ। चीज़ें लगा लगा के देखती हूँ कि यहाँ अच्छा लगेगा, वहाँ अच्छा लगेगा, क्योंकि जब भी मैं ऐसे चाहे किचन में हो चाहे किसी भी रूम में हो डस्टिंग क्लीनिंग करती हूँ तो इधर उधर चीज़ें चेंज कर देती हूँ, थोड़ा थोड़ा सा लुक चेंज हो जाता है तो फिर एक नयापन सा आने लगता है, तो कुछ दिन उसको देख करके बड़ी खुशी सी मिलती है। तो ज़्यादा तो कोई ऑप्शन है नहीं यहाँ पे, लेकिन जितना है मैं उतना इधर उधर चेंजेस कर रही हूँ। और ये आप लोगों का प्यार, मेरा प्ले बटन, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आपका प्ले बटन कहाँ है, तो ये मेरा प्ले बटन यहीं पे रहता है। पहले तो मैंने इसको वॉल पे, जो मेरा पुराना घर है उस पर लगाया हुआ था, लेकिन वो मेरे वर्किंग स्टेशन के ठीक ऊपर था, तो यहाँ भी मैंने उसको ऐसे ही लगाया है। ये मेरा वर्किंग स्टेशन है, उसके ठीक ऊपर मैंने ये प्ले बटन रखा है और कुछ इस तरीके से मैंने ये शेल्फ़ को ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। और यहाँ पे जो आपको ये छोटू सी गणेश जी दिख रहे हैं ना, ये एक्चुअल में सिंदूर की डब्बी है, इसके अंदर सिंदूर है और ये मुझे शादी में मिला था। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि इनको यहाँ ऐसे रखना चाहिए या फिर मंदिर की जगह में रखूँ या फिर इस रूम से बाहर रखूँ, कैसे रखूँ। सडनली वैसे तो ये काफ़ी दिन से रखे हुए हैं यहाँ पे, आ, इसी शेल्फ़ पे रखे हुए हैं, पहले भी ऐसे ही शेल्फ़ पे मैं रखती थी इसको, लेकिन सडनली मेरे दिमाग में आया कि इनको यहाँ रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई हूँ। आप मुझे बताइएगा कि रखना चाहिए या नहीं। और जस्ट बस नीचे वाली जो डस्टिंग है वो कर रही हूँ, बाकी जो झाड़ू पोछा है तब वो पूनम आएगी तब करेगी। और ये जो चेयर है ना, इसका ये जो बैक साइड का ये पोर्शन है, इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट जो है वो जम जाती है। और ये ऐसी जगह है ना जहाँ से कि आप अच्छे से कपड़ा लगा के ना पोंछो तो ठीक से साफ़ नहीं होता है, बड़े उबड़ खाबड़ उबड़ खाबड़ यहाँ पे डिज़ाइन है इसका। बट मैं किसी तरह कर रही हूँ, हल्के से गीले कपड़े से ही कर रही हूँ ताकि डस्ट अच्छे से उसमें चिपक जाए। और जो आगे का कुशन वाला एरिया है वहाँ पे मैं वैक्यूम कर देती हूँ, तो सारी जो डस्ट है वो वैक्यूम में आ जाती है।
बस अब बेडशीट चेंज करके मैं बेड अच्छे से बना दूँगी। आ, ये वाला वुलन बेडशीट है और सेम दूसरे कलर में ये भी सेम, मतलब डिज़ाइन सेम है लेकिन कलर अलग है। और सर्दियों में ये दो बेडशीट मेरे बड़ी काम की रहती हैं क्योंकि एकदम बहुत ही वार्म है ये कपड़ा वैसा है तो एकदम भी ठंडक नहीं महसूस होती। अगर आप तुरंत बेड में जा रहे हो तो बेड को गर्म होने में भी समय लग जाता है, लेकिन ये वाले कपड़े की जो बेडशीट है इसमें गर्माहट ऐसी ही रहती है, एकदम ठंडा नहीं महसूस होता। तो तेज़ वाली जो ठंड होती है उनमें मैं यही बेडशीट का इस्तेमाल करती हूँ। तो अभी दो ही हैं मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल बचा था तो उसको भी मैंने अच्छे से वाइप कर दिया। फिर मैंने नहा लिया, बालों से नहाया है। धूप काफ़ी तेज़ है, अच्छी सी धूप है, तो अभी मैं पंद्रह बीस मिनट थोड़ा बाल सुखाऊंगी, धूप में बैठूँगी, आराम करूँगी, रिलैक्स करूँगी। Because सुबह से जब से उठी हूँ ना तब से बस back to back back to back कुछ ना कुछ काम चल ही रहा है। तो बस धूप में थोड़ा देर रेस्ट करके फिर मैं दूसरा काम स्टार्ट करूँगी जो है आज मेरा फ्रीज़र मुझे थोड़ा सा अरेंज करना है। अरेंज क्या करना है, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे, बहुत सारी चीज़ें इसमें रखी हुई हैं कि मुझे पता ही नहीं है कि कौन सी चीज़ है कौन सी चीज़ नहीं है। तो बस मुझे वही देखना है, हर चीज़ को खोल के अच्छे से देखूँगी, जो पैकेट खुले हुए हैं उनको अलग करूँगी, जो एकदम पैक्ड है, ताकि पता चले मुझे कि क्या क्या है। Because Diwali से पहले जब मैंने राशन फिल किया था तो उसी टाइम मैंने सारा अरेंज किया था। उसके बाद बस इससे चीज़ें निकल रही हैं और जो नई चीज़ें आ रही हैं मैं इसमें डालती जा रही हूँ। लेकिन इतना ढेर हो जाता है, बड़ा सा फ्रीज़र है तो मैं इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें स्टोर करती हूँ जो ख़राब होने वाली होती है ना। तो पीछे तक कितनी चीज़ें चली गई मैंने कभी खोल के देखा ही नहीं। तो ऐसे ही मैंने बादाम मंगा लिए, फिर मैंने फ्रीज़र में मेरी नज़र गई कि बादाम तो रखे हुए थे, तो इसीलिए <laughs> मैंने सोचा आज मैं देख ही लेती हूँ। पंद्रह बीस मिनट का काम है, सारी चीज़ें अच्छे से अरेंज कर देती हूँ। और हाथ मेरे कितने ठंडे हो गए थे because ऐसे ही ठंड है, ऊपर से फ्रीज़र बहुत चिल्ड था तो मेरे हाथ एकदम फ्रीज़ हो रहे थे इसकी सामान इधर उधर करने में। तो सारी चीज़ें देख ली, अब मुझे याद रहेगा कम से कम बीस पच्चीस दिनों तक कि हाँ ये सब चीज़ें हैं स्टॉक में। फ्रीज़र वगैरह क्लीन करने के बाद फिर मैंने कुछ भी शूट नहीं किया because सुबह से मैं काफ़ी कुछ आज शूट कर चुकी हूँ, तो फिर मैंने कुछ भी शूट नहीं किया और सीधा मैं आपसे डिनर के टाइम मिल रही हूँ एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी के साथ। एक नहीं, दो बहुत बढ़िया रेसिपी के साथ में। एक तो है ये सब्ज़ी की रेसिपी और एक आगे आपको पता चलेगी। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक कॉर्न, और कॉर्न पालक या पालक कॉर्न जो भी आप इसको बोल लीजिए, ये मैं प्रिपेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने ढेर सारा पालक यहाँ पे लिया है, जिसको साफ़ करके कट करके वॉश करके रख लिया है।
और मसाले के लिए यहाँ पे लिया है मैंने लहसुन, अदरक, प्याज, टमाटर और कॉर्न लिया है। ये फ्रोज़न कॉर्न है जिसको मैंने वॉश करके रखा हुआ है। बहुत ही हल्के फुल्के इंग्रेडिएंट हैं घर में मिल जाने वाले, लेकिन रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है। अगर आप भी पालक लवर हो तो आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो पालक मैंने उबलने चढ़ा दिया है, थोड़ा सा पानी डाल करके, प्रेशर कुक नहीं कर रही हूँ उसको, जस्ट मैंने पानी डाल करके ऐसे ही खुला उबलने चढ़ा दिया है। और दूसरी तरफ हम यहाँ पे लेंगे एक पैन में थोड़ा सा ऑयल और इसके अंदर हम ऐड करेंगे कुछ बहुत खड़े मसाले, जैसे दो मैंने यहाँ पे लौंग ली हैं, दो इलायची ली हैं, एक बड़ी इलायची, दो छोटे साइज़ के तेज पत्ता, एक छोटा चम्मच मैंने इसके अंदर डाला है जीरा। जब जीरा अच्छे से हो गया है तब मैंने इसके अंदर हींग डाला है और फिर हम एक बड़ा साइज़ का अनियन चॉप किया हुआ इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको हम भूनेंगे थोड़ा सा और दूसरी तरफ हम मसाला बना लेंगे जो हमें पीसना है। तो हमने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, इसके अंदर दस से बारह लहसुन की कलियाँ और अदरक लेंगे हम, इसको पीस लेंगे तीन चीज़ों को। आप चाहें तो आप इसके अंदर हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। प्याज देखिए यहाँ पे काफ़ी हद तक भुना भुना हो गया है, तो हमने इसके अंदर बेबी कॉर्न्स ऐड कर दिए हैं। वैसे तो पालक एंड कॉर्न की सब्ज़ी सिर्फ जो इसके बीज होते हैं ना उससे बनती है, ये बेबी कॉर्न हम लोग नहीं डालते हैं, लेकिन मेरे पास रखे हुए थे तो मैंने सोचा थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं और ये सच में काफ़ी अच्छे लगे। तो आप सिर्फ पालक और बेबी कॉर्न के साथ भी इसको बना सकते हो, मुझे इतने अच्छे लगे ये, या फिर आप दोनों को मिक्स करके बना सकते हो। तो यहाँ पे कॉर्न को मैंने तेल में और प्याज के साथ इसलिए भुना ताकि वो थोड़े से भुन जाएं, सिर्फ बॉईल बॉईल ना रहें, हल्के से भुने भी हो जाएं। और जब वो थोड़ा सा भुने से हो गए तो मैंने जो पेस्ट बनाया था ना वो भी इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसको ढकूंगी नहीं, मैं इसको खुला ही ऐसे पकाने वाली हूँ तब तक जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। ऑयल यहाँ पे सेपरेट हो गया है तो हम इसके अंदर मसाले ऐड कर देंगे। बिल्कुल दो तीन चुटकी आपको हल्दी का पाउडर यूज़ करना है, आधा छोटी चम्मच रेड चिली का पाउडर, एक छोटा चम्मच आपको धनिया का पाउडर, हल्का सा आपको जीरा का पाउडर और थोड़ा सा ब्लैक पेपर। तो बहुत ही लाइट मसाले हैं। अगर मेज़रमेंट के स्पून से बोलूँ तो तो बहुत ही कम है। ये जो हमारी छोटी सी चम्मच होती है ना मसाला डब्बा में, उसी से मैं आपको बता रही हूँ कि आधा छोटी चम्मच और एक छोटी चम्मच। जस्ट इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको भून लीजिए जब तक मसाले थोड़े भुने भुने नहीं हो जाते। और उसके बाद हम इसके अंदर ये प्यूरे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को बॉईल लगा लिया है, सॉफ्ट होके वो उबल चुकी है। बस उसको हम थोड़ा ठंडा करके और पीस लेंगे और वही हम इसमें ऐड करेंगे। और मैंने पूरा ना पीसा नहीं है, जैसे मैंने नाइन्टी परसेंट तो पीस लिया है लेकिन टेन परसेंट मैंने पालक छोड़ दिया था, तो उसको और इसके अंदर जो पानी बचा था उसको मैं एज it is इसमें यूज़ करूँगी। तो थोड़ा सा ग्रेनी ग्रेनी सा भी हमको एक टेक्सचर इसके अंदर मिलेगा, ऐसा नहीं रहेगा कि सारा एकदम पेस्ट हो गया है। तो जनरली मैं पालक पनीर जब भी बनाती हूँ, आपने पहले भी मेरी रेसिपी देखी होंगी, तो थोड़ा सा पालक या तो आप उबले हुए में से निकाल लें या तो आप उसको कच्चा ही निकाल लें, और जब हम प्याज टमाटर वगैरह फ्राई करते हैं ना तेल में, तो उस टाइम आप उसको हल्का सा भून लीजिए। तो इससे जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा आता है। पालक पनीर हो गया, आलू पनीर हो गया, या फिर ये कॉर्न पालक हो गया।
तो अभी हमने जितना पानी हमको ऐड करना है वो कर दिया, नमक ऐड कर दिया और साथ ही में हमने इसमें कॉर्न ऐड कर दिए हैं। और बस इसको हम एक उबाल लगाएंगे और उसके बाद दो से ढाई मिनट और पकाएंगे और बस ये हो जाएगी हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार। और दूसरी तरफ आज मैं जो आटा भी लगा रही हूँ वो भी हरा भरा ही लगा रही हूँ। आज हम हरा भरा ही खाना खाने वाले हैं। तो ये मैंने लिया है बथुआ। अभी रिसेंटली मैंने कल या परसों एक कमेंट भी पढ़ा था कि आप बथुए के पराठे बनाना बताएं, तो आज मैं बना रही हूँ बथुए के पराठे। ये अलग स्टाइल से हैं और बहुत अलग अलग तरीके से बनते हैं इसके। तो मैंने यहाँ पे आटा लिया है और ढेर सारा मैंने बथुआ लिया है और इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ ब्लैक पेपर। हींग ज़रूर डालिएगा इसके अंदर, तो चार पाँच चुटकी आराम से मैंने इसमें हींग ऐड किया है। इसके अंदर थोड़ा सा जाएगा रेड चिली का पाउडर और उसके साथ में थोड़ा सा जीरा का पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा, आधा छोटी चम्मच से भी कम। खड़ा जीरा भी मैं इसमें डाल रही हूँ, नमक ऐड कर रही हूँ। जीरा की जगह आप चाहो तो अजवाइन भी डाल सकते हो, ये ऑप्शनल है, दोनों में से जो भी आप चाहें। और उसके बाद इसका ना थोड़ा सख्त आटा मैं बना के तैयार करूँगी। बहुत ज़्यादा रोटी जितना सॉफ्ट नहीं रखना है, उससे थोड़ा सा टाइट रखना है, क्योंकि ये जो पत्ते हैं ना ये पानी थोड़ा सा रिलीज़ करेंगे तो आटा गीला हो जाएगा, इसीलिए सख्त आटा ही गूँथ करके मैं तैयार कर लूँगी, नॉर्मली जैसे आटा गूँथते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारी कॉर्न एंड पालक बिल्कुल पक्के तैयार है। अब एक स्टेप बचा है, वो है स्पेशल वाला मेरा तड़का, जो इसमें चार चांद लगा देगा इसके स्वाद में भी और इसके लुक में भी। अगर आप सिर्फ कॉर्न पालक बनाना चाहते हैं तो वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आपको लहसुनी कॉर्न पालक बनाना है ना तो ये एक एडिशनल स्टेप कर दीजिए। थोड़ा सा घी ले लीजिए पैन में, इसके अंदर लहसुन डाल दीजिए। सात आठ लहसुन है जिसको मैंने बहुत गोल गोल करके बहुत पतले पतले मैंने चॉप किए थे। इसके अंदर मैंने हींग डाल दिया है और जस्ट छौंका लगाने से पहले आधा छोटी चम्मच हम इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। ये जस्ट कलर के लिए है, अगर आपको दिखाना नहीं है, गेस्ट को नहीं दिखाना है, गेट टुगेदर में नहीं बनाना है, तो इसको आप टोटली स्किप कर दीजिए। सिर्फ लहसुन और हींग का आप तड़का लगाइए और ये हमारा लहसुनी कॉर्न पालक बनके बिल्कुल तैयार है। इसको पराठे के साथ में इंजॉय कीजिए, रोटी के साथ में इंजॉय कीजिए और बहुत अच्छे लगेंगे। इवन राइस के साथ भी आप इसको खा सकते हो। दूसरी तरफ यहाँ पे देखिए आटा एकदम लग के तैयार है और थोड़ा सा सख्त साइड पे ही आटा जो है मैंने लगा के तैयार किया है। अब चलिए फटाफट इसके पराठे बना लेते हैं।
पराठे तो हमारे बन चुके हैं, लेकिन पराठा और सब्ज़ी बनाने से पहले मैंने एक और रेसिपी बनाई थी, वो है एक स्वीट डिश की रेसिपी और वो है हलवा। अब आप सोच रहे होंगे ये पेठा रखा हुआ है, इसका हलवा कैसे बनेगा, लेकिन आज हम safed petha यानी ऐश गार्ड का ही हलवा बनाने वाले हैं। जैसे लौकी का हलवा, सीताफल का हलवा बनता है, कुछ उसी तरीके से इसका हलवा भी बनता है और बहुत टेस्ट वाइज अच्छा रहता है। तो आज मैं बताती हूँ कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम इसको कट कर लेते हैं और इसके जो सीड्स हैं और जो अंदर का वो खीजिया सा पल्प होता है ना, वो हटा देंगे और हम इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो आप कद्दूकस भी कर सकते हो और आप इसको चॉपर में चॉप भी कर सकते हो। अगर आप कद्दूकस कर रहे हैं तो ये जो मोटा वाला है इससे कद्दूकस करें, इससे ज़्यादा अच्छा ये थोड़ा सा रेशेदार बनेगा। और, और आप इसको चॉपर में डाल करके ना थोड़ा सा मोटा मोटा चॉप कर लीजिए तो वो भी वैसा ही टेक्सचर आएगा। तो मैं इसको चॉप कर रही हूँ क्योंकि कद्दूकस करने में ना बहुत ज़्यादा समय लग रहा था। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच नॉनस्टिक पैन के अंदर ले लिया है घी। तो घी यहाँ पे दो स्टेज में यूज़ होगा, जैसे कि हम हलवे में भी ऐसा करते हैं, पहले भूनने के लिए हम लोग घी डालते हैं, फिर जब हम पानी डालते हैं तो उस समय हम घी ऐड करते हैं। तो ठीक हमें यहाँ भी वैसे ही करना है। पहले थोड़ा सा हमने घी डाला है, उसके बाद ये चॉप किया हुआ यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़े मोटा मोटा ही हमने इसको चॉप किया है, इसको ऐड कर देंगे। और आप यहाँ पे देखेंगे कि बहुत सारा पानी इसमें से रिलीज़ होने वाला है, because इसके अंदर वाटर कंटेंट बहुत होता है, तो खूब सारा पानी निकलेगा। तो मीडियम हाई फ्लेम पे आप इसको चलाते रहिए थोड़ी थोड़ी देर पर और पकाते रहिए। और यहाँ पे देखिए अभी मेरे को कम से कम सात आठ मिनट हो चुके थे इसको पकाए हुए, फिर भी इसमें से काफ़ी पानी जैसे गीला गीला सही अभी लग रहा है। अभी हम इसके अंदर इलायची ऐड कर देंगे। तो पांच इलायची के बीज मैंने कूट लिए हैं और उनको फ्रेशली कूट करके मैंने इसमें ऐड किया है। साथ ही इसके कलर के लिए मैं यहाँ पे सैफ़रन ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर इसको मिलेगा। अभी आप देख रहे हो ना कि ये थोड़ा सा वाइट वाइट है, सैफ़रन जैसे ही इसके अंदर घुल मिल जाएगा इसका कलर काफ़ी अच्छा गोल्डन हो जाएगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे सैफ़रन का इस्तेमाल किया है। अब इसको फिर से हम 10 से 12 मिनट तक खूब अच्छी तरीके से भूनते रहेंगे। आ, इसमें तो मैं जल्दी दिखा रही हूँ, लेकिन एक्चुअल में मुझे समय लगा था इसको करने में, नहीं भी नहीं तो 45 मिनट्स आराम से लग गए थे, क्योंकि इसमें जो पानी होता है उसको सुखाने में मेन जो टाइम है वो हमारा निकल जाता है। तो लगातार चलाती भी जा रही हूँ और मीन वाइल मैं किचन की और तैयारी, जैसे आपने पालक देखा तो पालक साफ़ करना, धोना, वो सब मैं करती जा रही थी और इसको भी मैं देखती जा रही थी। और जब यहाँ पर मुझे लगा कि ये सिक्सटी परसेंट तक डन हो गया है, तब मैंने इसके अंदर आधा कप ऐड किया है ब्राउन शुगर। आप नॉर्मल शुगर भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो, लेकिन ब्राउन शुगर डालने से अच्छा एक कलर और इसके अंदर ऐड होगा।
बस बढ़िया से इसको आप चलाते रहिए और पकाते रहिए। अभी हमें इसे और ज़्यादा सूखा सूखा करना है। चीनी अच्छे से घुलने की वजह से ये और ज़्यादा गीला गीला हो जाएगा, तो हमें उस स्टेज से यहाँ तक इसको लेकर आना है। काफ़ी अभी हम आ, कम से कम आठ दस मिनट और दे चुके हैं इसको मीडियम हाई फ्लेम पे। और लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच घी के। एक मैंने अभी ऐड किया, एक मैं फिर से ऐड करने जा रही हूँ। और ये वो वाली स्टेज है जब आपका हलवा हो जाता है तो खूब अच्छे से भूनने के लिए आप उसमें घी ऊपर से डालते हैं और बढ़िया से उसकी भुनाई करते हैं। तो हमने घी ऐड कर दिया। अब खूब अच्छे से आप इसको भूनिए कम से कम पाँच से छः मिनट। मीन वाइल हम इसके अंदर थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम भी ऐड कर देंगे। तो जब तक हलवा भुनेगा ये काजू बादाम भी इसके साथ थोड़े से भुन जाएंगे। बाकी आप चाहें तो इसके अंदर और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। घी कितने अच्छे तरीके से अभी सेपरेट हो गया है और ये हमारा हलवा बनके बिल्कुल तैयार है। इसको देख के भी लग रहा है कि एकदम डन हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर देते हैं। ये हलवा आप बना के ट्राई करके एक बार ज़रूर देखिएगा, आपको ज़रूर ये पसंद आने वाला है। और ये है हमारी आज की डिनर थाली, जिसके अंदर है कॉर्न पालक, साथ में बथुआ के पराठे और ये बहुत ही अमेजिंग सा हलवा, बहुत ही टेस्टी ये हलवा बनके तैयार हुआ था। तो ये तीनों चीज़ें बहुत अच्छी लग रही थी साथ में खाने में। आप इसको ट्राई ज़रूर दीजिएगा। आप ये बाइट इंजॉय कीजिए। तब तक ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.